हाय, आज हम इस्लामिया सब्जेक्ट्स के कुछ MCQs लेकर हाजिर हुए हैं। बेसिकली हमारा जो मेन मोटिव है वो ये है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा अपने व्यूअर्स को, लिसनर्स को इंफॉर्मेशन दें ताकि वो PST या JEST या किसी भी किस्म के टेस्ट के लिए अपने आप को फुल्ली कॉन्फिडेंटली प्रिपेयर कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, the first Surah in the Holy Quran is. इसके लिए हमारे पास चार ऑप्शन हैं, जिनमें से सही ऑप्शन है सूरह अल-फातिहा, कुरान की सबसे पहली सूरह सूरह अल-फातिहा। दूसरा क्वेश्चन है, the last Surah in the Holy Quran is. Quran की सबसे आखिरी सूरह सूरह नास, कुरान की सबसे आखिरी सूरह है, option B. The longest Surah in the Holy Quran is Surah Al Baqarah, option B. Quran की सबसे लंबी सूरह जो तकरीबन ढाई पारों पर मुश्तमिल है। The shortest Surah in the Holy Quran, Quran की सबसे छोटी सूरह कौन सी है? ऑप्शन डी सूरह कौसर, सूरह अल कौसर। अगला क्वेश्चन है, the number of prophets whose names are in the Holy Quran. उन कितने अंबिया हैं जिनके नाम कुरान में मेंशन किए गए हैं? ये तकरीबन 25 हैं, option B. The total number of Makki Surahs are, मक्की सूराज की कुरान में कुल कितनी तादाद है? 86, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोटल नंबर ऑफ मदनी सूराज, वो सूरा जो कि मदीने में नाजिल हुई उनकी कुल कितनी तादाद है? ऑप्शन ए 28, 28 सूरा। The name of the first कलमा इज कलमाए तैयब, सबसे पहला कलमा उसका नाम है कलमाए तैयब। सेकंड क्वेश्चन है, the name of the second कलमा इज कलमाए शहादत, option B. The name of the third कलमा कलमाए तमजीद, option C. Next question, the name of the fourth कलमा इज ऑप्शन बी कलमाए तौहीद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the name of the fifth कलमा इज कलमाए इस्तगफार, option C. Some more MCQs. The name of the sixth kalma, kalmae Radde Kufr, option C. Next question, the angels who are said to be in charge of the grave and initial accountability are, वो फरिश्ते जिनके लिए कहा जाता है कि वो आपकी कब्र में सबसे पहले आपसे सवालात करेंगे, उनके नाम क्या हैं? उनके नाम है मुनक्किर and Nakir, option A. Duty of angel Hazrat Jibreel is To convey revelation to the prophets by Allah. हज़रत जिब्रील की ड्यूटी क्या है या उनके फ़राइज़ में कौन से अमाल शामिल हैं? ऑप्शन डी, वो वही लेकर अंबिया इकराम के पास जाते थे। The duty of angel Israel is taking the life of living creatures, रूह कब्ज करना। ऑप्शन बी, हज़रत इज़राइल क्या करते हैं? वो लोगों की रूह कब्ज करते हैं। Next question, the duty of Hazrat Israfil is to blow the trumpet on the day of judgment. Option B, हज़रत इसराफील क्या करेंगे? हज़रत इसराफील कयामत के दिन सूर फूंकेंगे। The duty of Hazrat Mikail is in charge of protection and also to bring rain. लोगों के हिफाजत करना और बारिश बरसाना। ऑप्शन ए, ये हज़रत मीकाइल की जॉब है या उनके फ़राइज़ में शामिल है। Hope this video will help. Thanks for watching.